जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का क्वेश्चन वन का पार्ट फोर। इसमें हमें पूछा है कि दी गई वैल्यूज़ द्विघात समीकरण है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। एल एच एस पे हमारे पास है एक्स माइनस थ्री ब्रैकेट बंद, two x plus one bracket बंद, और आर एच एस पे है x bracket x plus five bracket बंद। तो पहले हम एल एच एस को सॉल्व करेंगे। एल एच एस है एक्स माइनस थ्री ब्रैकेट बंद ब्रैकेट में two x plus one, x से पहले टू एक्स प्लस वन को गुणा, ये देखो कर दिया। फिर माइनस थ्री से टू एक्स प्लस वन को गुणा, यानी कि एक बारी एक्स से ये पूरी टर्म गुणा होगी, फिर माइनस थ्री से, तो हम इस तरह से लिख देंगे, ठीक है, ब्रैकेट में। अब हम यहाँ पर इसको करते हैं गुणा, देखो कैसे करेंगे। दो एक कम दो, एक्स को एक्स से किया तो एक्स की टू, ठीक है, एक्स को वन से किया तो एक्स, एक्स वन ज़ा एक्स, फिर माइनस थ्री से टू एक्स को, तो माइनस प्लस माइनस तीन दूनी छः एक्स माइनस थ्री एक कम माइनस थ्री, ठीक है, टू एक्स स्क्वायर, छः एक्स में से एक एक्स गया तो माइनस फाइव एक्स और माइनस थ्री, ये आ गया हमारा एल एच एस का सॉल्यूशन। अब हम आर एच एस को सॉल्व करेंगे। तो आर एच एस को सॉल्व करने के लिए आर एच एस को पहले हम लिख देंगे, ठीक है। कैसे लिखेंगे देखो, जो हमें दिया गया है x bracket में x plus five, ठीक है, इसको हम पहले कर लेते हैं गुणा। x को x से गुणा किया तो एक्स स्क्वायर पाँच एक कम पाँच एक्स, ये हो गया आर एच एस। अब एल एच एस और आर एच एस को हम बराबर लिख लेंगे, ठीक है। एल एच एस हमारा क्या आया था, two x square minus five x minus three, ये हमने यहाँ लिख दिया। आर एच एस हमारा आया है x square plus five x, ठीक है। अब इस पूरी टर्म को मीन्स आर एच एस को उठा के हम एल एच एस पे लाएंगे। ऐसा करने से निशान जो है वो बदल जाएंगे। Two x square minus five x minus three plus S x square है, पक्षांतरण होगा तो minus x square plus five x है, पक्षांतरण होगा तो माइनस फाइव एक्स बराबर ज़ीरो। तो देखो दो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर गया तो एक्स स्क्वायर बचा, ओके, माइनस माइनस प्लस, यहाँ माइनस पाँच एक्स है, यहाँ भी माइनस पाँच एक्स है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस टेन एक्स, ठीक है, और माइनस थ्री बराबर ज़ीरो। तो यहाँ देखिए ए बराबर है वन, एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है, that means one, B बराबर है माइनस टेन और सी बराबर है माइनस थ्री, ठीक है। तो इस तरह से ये एक द्विघात समीकरण है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।